SA 200 जो है वो बोलता है एक ऑडिटर का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव क्या है वो बता दीजिए of the independent auditor and conduct the audit in accordance with SAs. क्या बोल रहा है? एक तो बात कर रहा है ऑडिटर के ऑब्जेक्टिव पे, उसके बाद बोल रहा है कि आपको जो अपना Audit कंडक्ट करना है वो सभी स्टैंडर्ड्स को फॉलो करके करना है। मतलब एसए नंबर 210 से लेकर 720 तक, इवन मैं बोलूं 800 सीरीज भी आप इंक्लूड कर लो, आपको सभी स्टैंडर्ड को फॉलो करना है। इवन आपको क्वालिटी SQC 1 को भी फॉलो करके अपना काम करना है। तो SA 200 को स्टार्ट करने से पहले आप ये समझो कि SA 200 के अंदर कितने कंसेप्ट आएंगे। एक लाइन आइटम बना लो, ये मैंने आपके लिए लाइन आइटम बना रखी है, इसके अंदर मल्टीपल कंसेप्ट है, तो आप चाहें तो कंसेप्ट वाइज भी प्रिपेयर कर सकते हैं और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है एटलीस्ट वो CA inter, CA final वाले स्टूडेंट इसको सिर्फ रीड करके जा सकते हैं, कुछ भी आपके लिए SA 200 का रेलेवेंट नहीं है। SA 200 CA final वाले स्टूडेंट को बस पता होना चाहिए कि उसके अंदर क्या-क्या कवर है। एग्जाम के प्रोस्पेक्टिव से बात करूं तो सिर्फ इंटर के लिए इंपॉर्टेंट है, Final वालों को बस पता होना चाहिए क्या-क्या होता है SA 200 के अंदर। सबसे पहला आपका कंसेप्ट आता है overall objective of the auditor. एक ऑडिटर का जो ऑब्जेक्टिव होता है वो एब्सोल्यूट एश्योरेंस लेना होता है, ठीक है जी, याद रखना। एक ऑडिटर का कैसा ऑब्जेक्टिव होता है बेटा, सभी बच्चे बताएंगे मुझे कमेंट कर कर। एक ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव होता है कि उसे एब्सोल्यूट एश्योरेंस लेना होता है क्लाइंट से। अगर आपको लग रहा है मैं सही बोल रहा हूं तो आप मुझे कमेंट करके बताइए। दूसरा कंसेप्ट इसके अंदर आता है एक ऑडिटर का स्कोप क्या है, उसे अपने Audit के अंदर क्या-क्या कवर करना होता है और एक ऑडिटर क्या-क्या कवर नहीं करेगा, मतलब उसका आउट ऑफ स्कोप क्या है। कहीं ऐसा ना हो मैनेजमेंट ये मान ले कि आप सारा काम करोगे, हम सब काम नहीं करेंगे, हम आपको बताएंगे कि हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। तो स्कोप को आप दूसरे नाम से जान सकते हो क्या, रिस्पॉन्सिबिलिटी। एक बच्चा कह रहा है Kapil Sir आप एब्सोल्यूट एश्योरेंस गलत बोल रहे हो, यहां पे रीजनेबल एश्योरेंस आएगा। ओ my God, अच्छा ठीक है, ये एस्पेक्ट्स आप छोड़ दो, क्या कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट के सारे एस्पेक्ट्स, सारे आइटम आप कवर करते हो। अभी आपने बोला कि हम रीजनेबल एश्योरेंस लेते हैं, तो रीजनेबल एश्योरेंस क्या होती है बेटा, एक हाई लेवल एश्योरेंस होती है। उसके अलावा हम कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे पाते because there are inherent limitation of audit. और बोलता है कि ऑडिटर की क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो आएंगी, जैसे कि एथिकल रिक्वायरमेंट। अब आप मुझे कमेंट करके बताओ एक ऑडिटर की एथिकल रिक्वायरमेंट क्या-क्या होती है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। तो CA Final और CA इंटर के स्टूडेंट ध्यान दें, SA 200 के अंदर क्या-क्या कवर होता है। नंबर 1 ऑब्जेक्टिव, सर नाम बता रहे हो, समझाऊंगा अभी, रुक जाओ। ऑब्जेक्टिव, क्योंकि SA 200 बहुत बड़ा है तो आराम से समझो। सबसे पहले क्या कवर होता है, ऑब्जेक्टिव, दूसरे नंबर पे स्कोप, स्कोप में क्या-क्या इंक्लूड होगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी में क्या इंक्लूड नहीं होगा। फिर ऑब्जेक्टिव में आप रीजनेबल एश्योरेंस पढ़ते हो, वो बताता है एक हाई लेवल एश्योरेंस होती है। उसके बाद आपको बताया जाता है इनहेरेंट लिमिटेशन, जिसकी वजह से हम एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं ले पाते हैं। उसके बाद बोलता है कि आपकी अलग-अलग और भी कुछ रिक्वायरमेंट है, जैसे कि एथिकल रिक्वायरमेंट, इंडिपेंडेंस। हाँ, एक बच्चा बता रहा है सर जो एथिकल रिक्वायरमेंट है वो है हमारी क्या, इंटीग्रिटी, और, और बस इंटीग्रिटी इंटीग्रिटी दिख रही है, ऑब्जेक्टिविटी, क्या बात है, इंडिपेंडेंस, बहुत बढ़िया। और बताओ, Professional judgement, okay, professional scepticism, okay, ये है आपकी एथिकल रिक्वायरमेंट। तो ये भी आप सभी को रीड करके जानी है। इंटर वाले सभी स्टूडेंट ध्यान से सुनिएगा, प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को अच्छे से करके जाना, प्रोफेशनल जजमेंट को अच्छे से करके जाना। सफिशिएंट अप्रोप्रिएट Audit एविडेंस आपका SA 230 में कवर हो जाता है और आपका जो Audit रिस्क है ये आपका इंटरनल कंट्रोल में कवर हो जाता है, तो आप इनको यहाँ पे स्किप कर सकते हो, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। एथिकल रिक्वायरमेंट बाकी जो इधर दी हुई है, इंटीग्रिटी ऑब्जेक्टिविटी, ये सिर्फ और सिर्फ आपको अच्छे से रीड कर कर जानी है, आ जाए तो अपने हिसाब से फ्रेम करना है। चलो जी, तो ये था हमारा SA नंबर 200 का कंटेंट जो हमें करना है। चलो जी, अब वन बाय वन हम सब चीजों को कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बता दूंगा कि मेरे हिसाब से जो आपके एग्जाम में आ सकता है, तो बस उस चीज पे फोकस रखना कि भैया Kapil Sir ने बोला ये एग्जाम में आ सकता है, तो अपने को अच्छे से करके जाना है। सभी बच्चे जल ग्रहण करेंगे थोड़ा सा, सभी स्टूडेंट पानी पिएंगे थोड़ा सा। सर आप रुक क्यों गए? भाई रुक गया, मेरा दिल कर रहा है थोड़ा सा आप लोगों की चैट देखने का, तो मैं रुक गया। मैंने कहा रुक जाते हैं 5 सेकंड के लिए, क्या दिक्कत है, बच्चे देख लेते हैं सब सही है क्या हमारे। ओ हाँ बेटा आपसे प्यार है तो रुक गया मैं। प्रंजल सक्सेना 3 महीने से बीमार चल रहा हूं। तुम्हें एक बात बताऊं मैं, <clears throat> 2.5 महीने दवाइयां अभी भी चल रही है दवाइयां, तो 2.5 महीने बाद मैं उठाऊं, आवाज निकली है मेरी, तो मैं इतनी वीडियोस बना रहा हूं। सोचो तुम्हारे Kapil Sir अगर 2.5 महीने से बिल्कुल एक्टिव होते, अगर मेरा गला सही होता तो मैं यूट्यूब पे क्या कर देता। मैं इस बार शायद आप लोग मुझे याद ना रखो, इस अटेम्प्ट के स्टूडेंट हो सकता है मुझे भूल जाए, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा आप लोगों की मदद नहीं कर पाया, मुझे पता है। लेकिन अगर बेटा मेरी सेहत सही रहती तो मैं आपको बता रहा हूँ, आप अपने CA की जर्नी में मुझे हमेशा याद करते, क्योंकि मैं इस यूट्यूब पे तबाही मचा देता आपको पढ़ा पढ़ा के, इतना पढ़ा देता आप कहते यार Audit छोड़ दो बाकी कुछ भी करवा लो। कोई बात नहीं, अभी हमारे पास है समय, मैं उसको बहुत अच्छे से यूटिलाइज करना चाहता हूँ और अपना 100% आप लोगों को देना चाहता हूँ। लो जी, सबसे पहला कंसेप्ट है overall objective of the auditor. क्या ऑब्जेक्टिव है? तो आपको पता है एक ऑडिटर का जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या है, रीजनेबल एश्योरेंस लेना। इस कंसेप्ट को सिर्फ आपने रीड करना है आज के दिन, अब इस पे लर्निंग के लिए समय नहीं लगाना, ठीक है। देखिएगा, as per SA 200 overall objective of the independent auditor, in conducting an audit of financial statement the overall objective of the auditor are, पहली क्लास का कंसेप्ट है ये, देखिएगा, to obtain reasonable assurance about whether the financial statement as a whole, पूरे फाइनेंशियल जो आप जिसका Audit कर रहे हो, are free from material misstatement. हमें एक एश्योरेंस लेना होता है, कौन सा assurance? Reasonable assurance that the financial statement are free from material misstatement, and the misstatement can be happened because of two, two reasons, number one error and number two fraud, whether due to fraud or error, thereby enabling the auditor to express an opinion on the financial statement whether the financial statement are prepared in all material respect in accordance with applicable FRF। तो हमारा क्या मोटिव है बेटा, हमें एक एश्योरेंस लेना है, रीजनेबल एश्योरेंस, एक हाई लेवल का एश्योरेंस होता है कि फाइनेंशियल फ्री है किससे, मिसस्टेटमेंट से। सर मटेरियल मिसस्टेटमेंट बोलो, मिसस्टेटमेंट मत बोलो। Misstatement can be because of fraud and error. अगर ऐसा होता है तो we can express an opinion that the financial statement are prepared as per applicable FRF. और अगर ऐसा होता है तो will prepare a report and to report on the financial statement and communicate as required by the SAs in accordance with the auditor finding. SA 700 के हिसाब से हम अपनी रिपोर्ट बना के मैनेजमेंट को दे देंगे। तो ये तो बड़ा बेसिक था, ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है, आई होप आप सभी बच्चों को पता है। In all cases when reasonable assurance can not be obtained and qualified opinion in the auditor report is insufficient, ठीक है, आप reasonable evidence, sufficient appropriate audit evidences नहीं ले पा रहे हो, रीजनेबल एश्योरेंस फ्रेम नहीं कर पा रहे हो, तो ऐसे केस में और आपको लगता है क्वालिफाइड ओपिनियन जो है वो इनसफिशिएंट है, तो ऐसे केस में क्या करेंगे सर, या तो डिस्क्लेमर देंगे या विड्रॉ करेंगे एंगेजमेंट से। देखिए ये बात अगर आपको समझनी है तो इसके लिए आपको एसए नंबर 705 सभी टाइप्स की ओपिनियन क्लियर होनी चाहिए। तो ये वाला पोर्शन सभी स्टूडेंट को सिर्फ और सिर्फ रीड करना है, आपने ज्यादा समय नहीं लगाना। लर्न क्या करना है मैं बता देता हूं, जो ऊपर मैंने 5 पॉइंट मिसलीडिंग वाले 5 पॉइंट करवाए हैं वो थोड़ा सा याद करके जाना, ये सिर्फ रीड करके जाना, ये सब स्किप कर दो। एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट देख लो सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू के लिए। Important note, the user, user of the financial statement, stakeholders however should not assume that the auditor opinion is an assurance as to the future viability of the enterprise or the efficiency or effectiveness with which management has conducted the affair of the enterprise. कह रहा है यूजर को ये अज्यूम नहीं करना चाहिए कि हमारी जो ओपिनियन है वो एक एश्योरेंस है किसके ऊपर, फ्यूचर वायबिलिटी पे। हम फ्यूचर फ्यूचर की बात नहीं कर रहे, हम तो हिस्टोरिकल फाइनेंशियल की बात कर रहे हैं जो पीछे जा चुके हैं, और ना ही हमने उस हिस्टोरिकल में एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस की बात की। मतलब मैनेजमेंट ने अगर कोई गलत डिसीजन लिया उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, वो गलत डिसीजन सही तरीके से रिपोर्ट हुआ या नहीं हुआ हम तो वो बता रहे हैं बस आपको यहाँ पे, ठीक है। ये क्वेश्चन सभी स्टूडेंट इंपॉर्टेंट मार्क करेंगे, रीड करना है, लर्न क्या करना है वो मैं बताऊंगा आपको, बस इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली पेज नंबर, अगर आप मेरी बुक रीड कर रहे हो, पेज नंबर 1.4 तक एक फास्ट रीडिंग करते हुए आ जाओ, यहां पे एक पोज लो, हल्का सा रुको। अब मैं, मैं भी रुक रहा हूं आपके साथ। क्वेश्चन है एसे नंबर 200 Scope of audit, what it include. अगर कुछ बच्चे मेरी पुरानी किताब से पढ़ रहे हैं तो वहां पे स्कोप ऑफ Audit के अंदर सारे पॉइंट एक साथ लिखे हुए हैं, यहाँ पे डिवाइड कर दिया है स्कोप ऑफ Audit के अंदर क्या-क्या कवर होता है और क्या कवर नहीं होता है। देखिए सबसे पहले स्कोप के अंदर क्या-क्या कवर होगा। The following points are included in scope of audit of the financial statement. अगर पेपर में क्वेश्चन आ जाए कि स्कोप, एक ऑडिटर के स्कोप में क्या-क्या आएगा, स्कोप को आप रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बोल सकते हो। तो सबसे पहला स्कोप, सबसे पहला स्कोप क्या है आप बताओ कि सर जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है ना उसके सारे रेलेवेंट एस्पेक्ट्स को आप कवर करोगे, तो cover all aspects of the entity, ठीक है जी, organize adequately to cover all aspects of the entity relevant to the financial statement being audited. सारे एस्पेक्ट्स को हम लोग कवर करने वाले हैं, पहली बात। दूसरा, आपने क्या लेना है सर, रिलायबिलिटी को देखना है and sufficiency of financial information को देखना है। जिस डेटा के बेस पे फाइनेंशियल बनाया गया है आउटपुट, उसका आपने इनपुट प्रॉपर तरीके से देखना है और उसके लिए सारे एविडेंसेस अवेलेबल है या नहीं उसको चेक करना है। तो इसको भी मैं आपके लिए रीड करूंगा, जो इंपॉर्टेंट चीज है वो पूरा रीड करेंगे। The auditor should reasonably satisfied that the information contained in underlying accounting records and the other source data like bills, voucher, documents is reliable and sufficient basis for the preparation of the financial statement. उसके बेस पे बनाए गए हैं, वो रिलायबल है, सफिशिएंट है। The auditor make a judgment of reliability and sufficiency of financial information by studying and assessing of the accounting system and internal control system. अब आप बोलोगे सर आपने बोला है कि जो इनपुट है वो रिलायबल एंड सफिशिएंट होना चाहिए। अब हम कब बोलेंगे कि इस कंपनी का इनपुट जो है वो रिलायबल एंड सफिशिएंट है? आप बताओ, आप कब बोलोगे किसी कंपनी का इनपुट रिलायबल एंड सफिशिएंट है? सर उसके लिए आपको एक SA नंबर 315 है, वो कहता है कि आप रोमम निकाल लो। रोमम का मतलब होता है आप उस कंपनी का आईआर और सीआर देख लो। अगर आपको इनहेरेंट रिस्क और कंट्रोल चेक करने के बाद कंट्रोल रिस्क कम मिलता है तो इसका मतलब हम जो कंपनी के डॉक्यूमेंट्स है, जो कंपनी का बेस डेटा है, उस पर रिलाय कर सकते हैं। तो डेफिनेटली हमें क्या स्टडी करना पड़ेगा, रिलायबिलिटी एंड सफिशिएंसी को चेक करने के लिए हमें अकाउंटिंग सिस्टम और इंटरनल कंट्रोल को देखना पड़ेगा, and by carrying out appropriate test, जैसे कि आपने इंक्वायरी देखा था। इसीलिए बोलते हैं चैप्टर 1 के अंदर ना, चैप्टर 1 को समझाने के लिए चैप्टर 4 समझाना बहुत जरूरी है, चैप्टर 3 का SA 500 समझाना बहुत जरूरी है। तो जो रट्टाफिकेशन वाले स्टूडेंट है उन्होंने हो सकता है चैप्टर 1 पहले पूरा कर दिया हो विदाउट अंडरस्टैंडिंग चैप्टर 3 और चैप्टर SA 500 and other SAs, SA 700 series. तो इस चैप्टर को करने के लिए ना बेटा, मैं खुद बोल रहा हूं ये बात, आपको SA 700 सीरीज का भी थोड़ा सा ज्ञान होना चाहिए, स्पेसिफिक टू SA 705 चैप्टर 4 का भी ज्ञान होना चाहिए, SA 500 के अंदर how to obtain audit evidences उसका भी ज्ञान होना चाहिए। You should know sufficiency and appropriateness of audit evidence. सबका ना यहाँ पे एक आके मिक्सर हो जाता है यहाँ पे, तो वो पता ही होना चाहिए आपने। तो क्या कहता है, SA 200 क्या कहता है? Will cover all aspects of entity, और जितने भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है वो रिलायबल एंड सफिशिएंट होनी चाहिए। रिलायबल एंड सफिशिएंट कैसे पता चलेगा? By accounting system and internal control. बेटा ये मैं हाईलाइट क्यों कर रहा हूं, क्योंकि पेपर में अगर आपने इन कीवर्ड को मिस कर दिया तो नंबर नहीं मिल पाएंगे। उसके बाद क्या कहता है देखिए, proper disclosure of financial information. जितनी भी इंफॉर्मेशन है उसको आपने एज पर एफआरएफ प्रॉपरली क्या किया है, डिस्क्लोज किया है। The auditor should also decide whether relevant information is properly disclosed in the financial statement. He should also keep in mind applicable statutory requirement in this regard. जैसे कि बैंकिंग रेगुलेशन की अपनी रिक्वायरमेंट है, एनबीएफसी की अपनी है, पीएसयू की अपनी है, वो भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे ज़्यादा कुछ है नहीं, अकाउंटिंग पॉलिसी वाला पॉइंट हमने कवर कर लिया है। उसके बाद बता रहा है कि भैया हम Audit किसका करते हैं, हिस्टोरिकल का। Understand the financial statement of an entity are prepared on historical financial information basis. Historical financial information means information expressed in financial terms in relation to a particular entity derived primarily from the entity accounting system about economic event. बस ये एक लाइन इंपॉर्टेंट है, occurring in past time period और about economic condition or circumstance at point in time in the past. हम हिस्टोरिकल के अंदर जो बीत चुका है उसका Audit करते हैं। अब आप मुझे ये बताइए स्कोप ऑफ Audit के अंदर what it includes के तीन पॉइंट आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए फटाफट से। जो भी स्टूडेंट बाद में रिकॉर्डेड मोड में देख रहे हैं उनको भी बताना है scope of audit what it includes में आपने तीन पॉइंट्स मुझे बताने क्या इंपॉर्टेंट है जो आपके पेपर में आ जाए तो आप लिख दो, जल्दी बताइए। अश्वनी ये आपका अपना चॉइस है बेटा। नहीं दीक्षा, हमने एडवर्टीजमेंट को जानबूझ के ऑन किया है और सिर्फ एक इनिशियल वाली एड को ऑन किया है, मल्टीपल एड्स नहीं आएंगी वीडियो पे। वो हमने जानबूझ के ऑन किया है क्योंकि मैंने कुछ लोगों से बात की जो यूट्यूब में बेसिकली एक्सपर्ट हैं, वो कह रहे हैं अगर मैं एडवर्टीजमेंट बंद रखूंगा तो जो यूट्यूब का एल्गोरिथम है वो वीडियो को नहीं बच्चों को सजेस्ट करेगा, नहीं यूजर्स को सजेस्ट करेगा, क्योंकि उसको उससे कोई भी फायदा नहीं है। बिल्कुल सही लिखा, cover all aspects of entity, reliable and sufficiency of information देखना होगा। रिलायबल एंड सफिशिएंसी कैसे पता चलेगा? Accounting system and internal control को स्टडी करके, और आपको प्रॉपर डिस्क्लोजर देखना है। उसके बाद एक क्वेश्चन आता है scope of audit what it does not include. ये भी बेटा मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट मार्क कर रहा हूं कि स्कोप ऑफ Audit के अंदर क्या इंक्लूड नहीं होता है। सबसे पहली बात तो ये कि जो मैनेजमेंट है वो हमसे ऐसा एक्सपेक्ट बिल्कुल भी ना करे कि हम ऐसा कोई काम करेंगे जो हमारे डोमेन का ही नहीं है। जैसे कि मैं आपसे पूछूं भाई साहब बताना इस काम को करने के लिए कौन सी मशीनरी चाहिए, या जो हमारी मशीनरी है इसकी एफिशिएंसी चेक कर दो, या हमारे सिविल स्ट्रक्चर के बारे में बता दो, ये सौ साल पुराना है कितने साल और चलेगा। भैया इसके लिए आपको एक्सपर्ट हायर करने पड़ेंगे। This is not my cup of tea, यहाँ पे मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, सो I am out. कैसे, क्या बोलोगे?
This is not our expertise area, so we are out. तो सबसे पहला पॉइंट क्या है, auditor is not expected to perform duties which fall outside domain of his competence. Point याद करना इंपॉर्टेंट है, आगे वाला पॉइंट आप अपने हिसाब से एग्जांपल बना के लिख सकते हो। दूसरा, an auditor is not an expert in authentication of documents. भैया आप लोग, ऑडिटर जो है वो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ आता है। आप लोगों से अगर मैंने कहा एक इनवॉइस दो और आपने मुझे ये इनवॉइस दिया, तो मैं मान के चल रहा हूं ये इनवॉइस ओरिजिनल है, सही है। अगर आपने ये जाली इनवॉइस बना रखा है, इसमें मेरा कोई भी रिस्क नहीं होगा, ये मैनेजमेंट का फ्रॉड कहलाएगा। तो बेसिकली मैं एक अजम्पशन लेके चलता हूं कि मैनेजमेंट जो भी डेटा मुझे दे रहा है वो सब सही है, रिलायबल है। सर अगर मुझे शक है डॉक्यूमेंट्स पे तो, तो डेफिनेटली हम फर्दर चेकिंग करेंगे, दूसरे सोर्स से एविडेंसेस लेंगे और देखेंगे कहीं इसमें कोई गड़बड़ तो नहीं है। जनरल केस में हम क्या करेंगे, रिलाई करेंगे, because we are not expert to verify the genuineness of the document. ये था सेकंड, सो आई एम आउट, ठीक है। तीसरा कहता है we are doing audit not the investigation of alleged wrong doing. Investigation क्या होता है बेटा, जब कुछ गलत हो जाता है तो उसको इन्वेस्टिगेट किया जाता है रीजन के साथ, हु इज रिस्पॉन्सिबल और क्या पेनल्टीज रहेंगी वो सब डिसाइड की जाती है। लेकिन ऑडिटिंग में तो एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ जाते हैं कि भैया फाइनेंशियल स्टेटमेंट मैनेजमेंट ने बनाए हैं, बस हमें चेक करना है कि एज पर एफआरएफ बने हैं क्या और अपनी मोहर लगा के देना है। लेकिन इन्वेस्टिगेशन में नेगेटिव माइंडसेट होता है कि ऑलरेडी कुछ गलत हुआ है, आपको देखना होता है क्यों हुआ है, कौन रिस्पॉन्सिबल है। तो हम इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहे हैं। इन्वेस्टिगेशन के अंदर जो बंदा इन्वेस्टिगेट करता है उसको स्पेशल लीगल राइट्स भी मिलते हैं कि आप चाहो तो चीजों को सीज कर सकते हो या किसी को जेल में भी लेके जा सकते हो अगर इफ रिक्वायर्ड। बट Audit में ऐसे कोई भी लीगल राइट्स हमें नहीं मिलते। हम हाथ जोड़कर क्लाइंट से रिक्वेस्ट ही कर सकते हैं, भैया डेटा दे दो, डेटा दे दिया तो काम कर लेंगे, थप्पड़ वप्पड़ नहीं मार सकते कि डेटा क्यों नहीं दे रहे, ऐसे 210 में बोला था ना सब कुछ देना होगा ना, मांग ही सकते हैं। नहीं दे रहे तो हम हमारी Audit रिपोर्ट में डिस्क्लेमर ऑफ ओपिनियन दे देंगे, थप्पड़ वप्पड़ मुक्काबाजी नहीं करेंगे हम लोग, इन्वेस्टिगेटर कुछ भी कर सकता है, ठीक है। तो तीस-, तीसरा पॉइंट आता है Audit के अंदर इन्वेस्टिगेशन इंक्लूड नहीं होता। अच्छा एक बात बताओ, क्या Audit और इन्वेस्टिगेशन में डिफरेंस है? बिल्कुल सर, ये भी आपका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इन्वेस्टिगेशन जो है वो एक क्रिटिकल एग्जामिनेशन है विद ए स्पेशल पर्पस, ठीक है, जैसे कि फ्रॉड, और जो ऑब्जेक्टिव ऑफ Audit है वो हमने SA 200 में पढ़ ही लिया है। ये इंपॉर्टेंट है। बस देखो ऊपर तो बड़ी सिंपल बात है, ये वाला पैराग्राफ आप लोग रीड करके जाइएगा। क्या कहता है, therefore audit is never started with a preconceived notion about state of affair, about wrongdoing some, uh, wrongdoing और some wrongdoing have been committed. क्या आप लोग जब Audit करते हो ये मान के चलते हो कुछ गलत हुआ है? नहीं ना। The auditor seeks to report what he finds in the normal course of examination of account. जो मिलता है हम उसे रिपोर्ट करते हैं। However, it is quite possible that sometime investigation result from the prima facie finding of the auditor. Auditor ने अपना Audit किया, उसे कोई फ्रॉड मिला या उसे कोई मिसस्टेटमेंट मिला, उसकी मिसस्टेटमेंट से मैनेजमेंट ने कहा कि भैया हम इन्वेस्टिगेट करवाएंगे, तो Audit के बाद इन्वेस्टिगेशन उसका रिजल्ट हो सकता है। तो देखो जी, ये था हमारा एक कंसेप्ट जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था, scope of audit, what it includes and what it does not include, जो आउट ऑफ स्कोप की क्या बात हो गई।
आगे बढ़ते हैं, आगे चलते हैं, चलते हैं, चलते हैं। रीजनेबल एश्योरेंस आप सभी बच्चों को पता है क्या होती है भैया, एक हाई लेवल एश्योरेंस होती है। क्या होती है? हाई लेवल एश्योरेंस होती है। Reasonable assurance is to be distinguished from the absolute assurance. Absolute assurance is a complete assurance or guarantee that the financial statement are free from material misstatement. It is a high level of assurance but it is not a complete assurance. अच्छा एक बात बताओ, हम सफिशिएंट अप्रोप्रिएट Audit एविडेंस लेकर रिस्क को कितना रिड्यूस करते हैं? जीरो लेवल पे ले जाते हैं क्या? जल्दी बताइए, क्या रिस्क को हम रिड्यूस करके जीरो लेवल पे ले जाते हैं क्या? जल्दी से बताओ, जल्दी बताइए। और अभी आप देख रहे हो लाइक बढ़ गया, लाइक थोड़ा सा कम है, जल्दी बताओ। नो सर, तो कितना रिड्यूस करते हो प्रिया जैन बताइए बेटा। प्रंजल आप वर्ड गलत यूज कर रहे हो बेटा, आप अब मुझे बताओ कितना रिड्यूस करेंगे। Risk can never be acceptable low level, बिल्कुल सही कहा, हम लोग एक्सेप्टेबल लो लेवल तक उसे रिड्यूस करते हैं, ठीक है जी। और आप रिस्क को जीरो नहीं कर पाते हो, इसके कुछ रीजन होते हैं और उन रीजन को क्या बोलते हैं, इनहेरेंट लिमिटेशन ऑफ Audit. तो इनहेरेंट लिमिटेशन ऑफ Audit जो है ये अगेन एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है CA इंटर के लिए, इसकी भी लिंकिंग बहुत अलग-अलग जगह पे आपको देखने को मिलेगी। इनहेरेंट लिमिटेशन ऑफ Audit जो है, ICAI जो पहले के टाइम की बात करूं तो इंडिविजुअली क्वेश्चन पूछता था कि भैया इनहेरेंट लिमिटेशन ऑफ Audit बता दो, लेकिन अब जमाना चेंज हो गया है, मैंने आपको क्लास में ही बताया। तो आप बताओ ICAI आपसे कैसे कैसे क्वेश्चन पूछेगा। सर पहली बात तो वो ये लाइनें दे देगा, जो रेड वाला पोर्शन है ना, ये इनहेरेंट लिमिटेशन के बारे में ही है, ये दे देगा, कहेगा एक्सप्लेन करो। अगर ऐसा आता है तो ये क्वेश्चन सिंपल हो गया। दूसरा क्वेश्चन वो ये देता है कि भैया एक ऑडिटर कभी भी एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे पाता है because of the nature of financial reporting. मतलब उसने पॉइंट ही बता दिया, और मुझे तो समझ नहीं आता कुछ बच्चे ना इन पॉइंटों को याद कर रहे होते हैं निमोनिक बना के। अरे तुम्हारा क्या होगा जब ICAI तुम्हें पॉइंट देगा, क्या होगा सोचो, तुम्हें ऐसे ढसने को मिलेगा पेपर में, क्योंकि ICAI ना अब हेडिंग नहीं देने वाला, ICAI तुम्हें पॉइंट देगा। और मैं कह रहा हूं मां कसम, अब तो ICAI उससे भी नीचे चला गया। वो कह रहा है मैं बच्चों को मारूंगा मारूंगा। वो एक होता है ना शैतान, शैतान का बच्चा था और अब शैतान बड़ा हो गया है, तो अब वो बड़ा हो चुका है। अब वो पहले क्या करता था, पहले तो देखो कंसेप्ट का नाम देता था, मैं आपको ये इसलिए बता रहा हूं ताकि आप रिवीजन में बहुत बारीकी से इस चीज को ध्यान रखें। निमोनिक विमोनिक का गेम हो चुका है खत्म। पहले क्या होता था, वो आपको हेडिंग देता था, फिर उसने थोड़ा सा शैतान का रूप धारण किया, वो आपको पॉइंट देने, देने लगा। अब तो वो और भी बड़ा शैतान हो गया है। बताओ अब क्या देता है वो। <laughs> ये हद है, ये नेक्स्ट लेवल है। अब बताओ आपको क्या देता है। मैं जानना चाहता हूं कि कितने स्टूडेंट को मेरी बातें याद हैं, जल्दी बताओ।
ये था लेवल वन, ये था लेवल वन, फिर उसने हेडिंग दी तो ये हो गया लेवल टू। अब बताओ वो क्या देता है, जल्दी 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 क्विकली। मयंक प्रजापति ने बिल्कुल सही बोला सर, वो आंसर ही दे देता है। अब वो क्या देता है, ये है level number three and this is the point जहां पे आप लोग गए, क्योंकि आप लोगों को चाहिए हेडिंग, तो फिर आपके वो निमोनिक को रट्टाफिकेशन बाहर आएगा। अब ICAI पता है क्या करेगा, ये लाइन देगा, preparation of financial statement involve making many judgment by management, kindly explain. ढूंढते रहो कि बुक में वो लाइन कहां थी। ऐसे सारे क्वेश्चन नहीं आएंगे, बट दो तीन क्वेश्चन आ सकते हैं। तो मैं आपको ये इसलिए बोलना चाह रहा हूं बेटा, बहुत ही तसल्ली से इस कंसेप्ट को रीड करना, ये फेवरेट कंसेप्ट है। ऐसा मैं हर जगह नहीं बोल रहा कि ऐसे हर जगह इतना डीप में जाएगा। इस तरह के कंसेप्ट में वो जनरली बच्चे को ना खेलता है, तुम बोल दो मैं खेल के दिखाऊंगा। तो यहाँ पे आप ध्यान रखना, आपको आंसर दे देगा, आपको खुद ही सोचना पड़ेगा कि क्वेश्चन कौन सा है और फिर बैलेंस आंसर आपको लिखना पड़ेगा। हे भगवान, हाँ जी। अब देखो कंसेप्ट तो आपको सबको आता है, लेकिन मेरा मेन पर्पज ये था कि मैं आपको ये समझाऊं कि एग्जाम किस लेवल पे आ सकता है। इस बार की आरटीपी देख के और एमटीपी देख के ही मुझे पता चल गया ICAI किस लेवल पे जा रहा है। उसने रेशियो की जो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट पूछी है वो कैसे पूछी आपने देखा? जो मैंने आरटीपी करवाई है उसमें करंट एसेट के डिस्क्लोजर की रिक्वायरमेंट देखी है आपने? भाई मां कसम वो क्वेश्चन कोई सोच भी नहीं सकता, ऐसे वो ICAI फ्रेम करके देगा। बट क्या पूछा है उन्होंने, उसके लिए सुभान अल्लाह, हम और मेहनत करेंगे। लो जी, अब मैं इस कंसेप्ट को करवा रहा हूं। Inherent limitation of audit as per SA 200, ये आपको पता ही है। Overall objective of the independent auditor and the conduct of audit in accordance with standards on auditing, क्या कहता है देखिएगा। Inherent limitation, the auditor is not expected to, expect भी मत करना एंड हम कर भी नहीं सकते, क्या, रिड्यूस Audit रिस्क टू जीरो, हम कर ही नहीं सकते, and cannot therefore obtain absolute assurance that the financial statement are free from material misstatement due to fraud or error. This is because there are inherent limitation. पहली inherent limitation क्या है देखो, पहली इनहेरेंट लिमिटेशन क्या है बेटा, पॉइंट भी समझो साथ साथ। फाइनेंशियल्स कौन बनाता है? ऑडिटर। जल्दी बोलो, फाइनेंशियल कौन बनाता है? ऑडिटर। जल्दी बताओ, फाइनेंशियल कौन बनाता है? Sir management. मैनेजमेंट फाइनेंशियल बनाती है। फाइनेंशियल को बनाना भी पॉसिबल नहीं है हंड्रेड परसेंट फैक्चुअल बेसिस पे। हंड्रेड परसेंट फाइनेंशियल को सही बनाना भी पॉसिबल नहीं है। बताओ क्यों? क्योंकि सर मैनेजमेंट ना प्रोविजंस बनाती है, मैनेजमेंट फ्यूचर को एस्टिमेट करके उसकी लायबिलिटी को रिकॉग्नाइज करती है, मैनेजमेंट बहुत सारी हमारे केसेस जो चल रहे होते हैं उनका डिस्क्लोजर देती है। तो मैनेजमेंट भी फाइनेंशियल बनाने में मटेरियलिटी को भी फॉलो करती है। आप बोलोगे भाई एक पांच हजार का खर्चा हुआ है उसे फाइनेंशियल में अलग से डिस्क्लोज कर, अरे भैया नहीं करेंगे, हम मटेरियलिटी लेवल पे फाइनेंशियल्स बनाएंगे और बहुत सारी ऐसी जजमेंट होती है जो हमें आज नहीं पता, जो फ्यूचर में पता चलेगी तो उसे भी डिस्क्लोज करेंगे। तो सबसे पहली बात तो जो बनाने वाले हंड्रेड परसेंट सही नहीं बना सकते तो हम लोगों को तो Audit करना है, हम कैसे करेंगे? तो इसलिए एब्सोल्यूट एश्योरेंस नहीं दे सकते क्योंकि फाइनेंशियल की अपनी खुद की कुछ लिमिटेशन है। एक पॉइंट तो ये हो गया नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, मतलब किसके बिलोंग करता है ये?
मैनेजमेंट से बिलोंग करता है। दूसरा पॉइंट कहता है कि हम Audit करने गए हैं, हम इन्वेस्टिगेशन नहीं करने गए, हम Audit करने गए हैं, हमारा भी अपना एक लिमिटेशन है। क्या हम 100% चेकिंग नहीं करते भैया? हम हमारे Audit के अंदर दो चीजें देखते हैं सबसे पहले, एक तो रोमम मम्मम और एक इंटरनल कंट्रोल। अगर ये बढ़िया हुआ ना तो हम हमारी चेकिंग कम करते हैं, लो अगर ये हुआ तो हम हमारी चेकिंग क्या करते हैं, लेस करते हैं, और हम एक हाई लेवल को ही एक्सेप्टेबल लो लेवल मान लेते हैं। तो इसका मतलब जब मैंने अपना Audit ही सैंपल बेसिस पे किया है तो मैं कैसे बोल दूं 100% सारी चीजें सही हैं? नहीं बोल सकता, कभी नहीं बोल सकता। दूसरा, बहुत सारे ऐसे एरिया होते हैं जहां पे मैं मैनेजमेंट से इंफॉर्मेशन लेता हूं, एग्जाम्पल रिलेटेड पार्टी। हो सकता है मैनेजमेंट मुझे बताए ना कि हमारे यहाँ पे कुछ रिलेटेड पार्टी और वो भी आर्म लेंथ प्राइस के अलावा, तो यहाँ पे एक लिमिटेशन हो सकती है कि मैनेजमेंट को जो डेटा मुझे देना चाहिए वो मुझे दे ही ना। तो क्या कहता है देखिए, एक तो होती है हमारी प्रैक्टिकल लिमिटेशन कि हम सैंपलिंग बेसिस पे काम करते हैं, एक होती है लीगल लिमिटेशन, हो सकता है मैनेजमेंट मुझे डेटा ना दे और मैं उसको मार पीट सकता नहीं हूँ, ठीक है जी। उसके बाद हो सकता है मैनेजमेंट ने क्या कर रखा हो बेटा, इंटेंशनल फ्रॉड कर रखे हो, हो सकता है मैनेजमेंट रिलेटेड पार्टी ट्रांजेक्शंस डाल रखी हो आम अनसर्टेन प्राइस पे। ये पहले आपका इंटर में फुल फ्लैज चैप्टर हुआ करता था, पता नहीं ICAI ने क्या सोच के हटाया है, इतना बढ़िया चैप्टर हटा दिया यार। ये आपका SA 550 है जो आप डिटेल में पढ़ोगे। एक बार ये पूरा रीड कर लेते हैं। कंसेप्ट रीडिंग करवा दूं क्या एक बार, जल्दी बताओ। कंसेप्ट बहुत आसान है, बस मेरे को इसमें ये बताना था कि क्वेश्चन कैसे कैसे आ सकता है। एक बार मुझे ये बताओ, मैं रीड करूं क्या, बस यस और नो में फटाफट से बोलो। राधे कृष्ण राधे कृष्ण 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 राधे राधे। पोल पे, पोल पे लो जी। नेचर ऑफ फाइनेंशियल रिपोर्टिंग <clears throat> क्या कहता है देखिए, प्रिपरेशन ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट, जो मैनेजमेंट फाइनेंशियल्स बनाती है, that involve making many judgment by management. Management खुद फाइनेंशियल को बनाने में जजमेंट यूज करती है। These judgment may involve subjective decision और degree of uncertainty. Therefore, auditor may not be able to obtain absolute assurance that the financial statement free from material misstatement due to fraud or error. जब मैनेजमेंट ही जजमेंट लगा रही है तो मैं कैसे आपको 100% एश्योरेंस दे दूं भैया, कैसे बोल दूं फाइनेंशियल स्टेटमेंट करेक्ट है, कभी नहीं बोल पाएंगे। दूसरा, responsibility of preparation of financial statement is belongs to management and design of internal control. आपको पता है बेटा, इंटरनल कंट्रोल को डिजाइन करने की जिम्मेदारी मैनेजमेंट की होती है। मैनेजमेंट ने कंट्रोल तो डिजाइन कर दिया, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, मैनेजमेंट ने कंट्रोल तो डिजाइन कर दिया कि भैया आप जो भी परचेज करोगे 5 लाख से ऊपर वो सीईओ साहब साइन करेंगे, या अगर मेरे को स्टोर से कोई भी मटेरियल लेके जाना है डिपार्टमेंट मैनेजर अप्रूव करेगा और स्टोर मैनेजर अप्रूव करेगा। आपने कंट्रोल तो भाई साहब बहुत ही बढ़िया डिजाइन किए हैं, लेकिन आप इंप्लीमेंट ही नहीं कर रहे हो, और अगर इंप्लीमेंटेड है तो पूरे 12 महीने कॉन्टिन्यूस ऑपरेटेड ही नहीं है। तो जब आपके कंट्रोल फेल हो रहे हैं तो उसका मतलब आपके डॉक्यूमेंट्स पे मैं रिलाय कर ही नहीं पाऊंगा। अभी ऊपर पढ़कर आए हो तो मैं आपको एब्सोल्यूट एश्योरेंस कैसे दे दूं? ऐसा हो सकता है ना, मैनेजमेंट ने कंट्रोल तो डिजाइन कर दिया बट इंप्लीमेंट नहीं किया, हो सकता है डिजाइनिंग ही गलत कर दी हो। तो दूसरा क्वेश्चन क्या आता है, responsibility of preparation of financials and design of internal control.
चैप्टर 3 से बिलोंग कर लो, चैप्टर 3 जो आपका इंटरनल कंट्रोल रिस्क असेसमेंट है वहां से। One of the premise for the conducting an audit is that management acknowledge its responsibility of preparation of financial statement in accordance with applicable FRF and for devising suitable internal control. However, such control may not have operated to produce reliable financial information due to their own limitation. बेटा आपको पता होगा ना, इंटरनल कंट्रोल में आपको बताया जाता है इंटरनल कंट्रोल की भी कुछ इनहेरेंट लिमिटेशन होती है। लिख लो यहाँ पे, लिख लो यहाँ पे, लिंक विद, इस कंसेप्ट को समझने के लिए चैप्टर 3 के उस कंसेप्ट की नॉलेज होनी चाहिए। Link with inherent limitation of internal control, chapter number 3। तो इस वजह से हो सकता है वो भी फेल हो जाए। तीसरा क्या कहता है, Audit प्रोसीजर में क्या लिमिटेशन है? प्रैक्टिकल लिमिटेशन है भैया, हम सैंपलिंग बेस पे काम करते हैं, 100% चेकिंग नहीं करते। लो जी, the auditor carry out his work by obtaining audit evidence through performance of audit procedure. Definitely हम अप्लाई करते हैं। कौन कौन से Audit प्रोसीजर लगाते हैं सर हम, बताओ जरा। Risk assessment, compliance, substantive. However, there are practical and legal limitation on ability to of auditor to perform audit evidence. For example, an auditor does not test all transaction and balance. He form his opinion only by testing samples. हम सैंपल बेसिस पे काम करके भाई साहब आपको ओपिनियन देते हैं। अच्छा जी, याद रखना, दोबारा से बता रहा हूं, इस चैप्टर के बाद मैं आपको चैप्टर वाइज बढ़िया क्वेश्चन की लिस्टिंग दूंगा, वो क्वेश्चन आपने जरूर करके जाने हैं। स्वाहा, मजा आ जाएगा आप लोगों को। सर ये मत समझना जो क्वेश्चन मैं दूंगा वो एग्जाम में आएंगे, बार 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 मैं एम्फेसिस ऑफ मैटर पैराग्राफ आप लोगों को दे रहा हूं, वो बस अच्छे क्वेश्चन है, ये मत समझना कि वो एग्जाम में आएंगे। ओ एम्फेसाइज कर रहे हो, 706 लगा रहे हो सर आप। की Audit मैटर समझ लो चलो आप। Legal limitation, management may not provide complete information as requested by auditor. There is no way by which auditor can force management to provide complete information. In case he is not provided with required information, he can only report. Report में क्या जाएगा बताओ? डिस्क्लेमर और maybe we will resign. ठीक है, उसके बाद देखिए fraud by management SA 240 आपके चैप्टर, आपके सिलेबस से हट गया है। एग्जाम के बाद अगर आपके पास समय है, chapter 5 CA inter audit YouTube पे सर्च करना, मेरी वीडियो आएगी फ्रॉड के ऊपर, 2 घंटे का वीडियो है या 1.5 घंटे का वीडियो है, देखना, उससे आपको ये फायदा होगा। मैं बताता हूँ, इसको आपने एग्जाम के बाद देखना है। सर क्यों? बेटा आपके इंटरव्यू के बहुत सारे क्वेश्चन कवर होंगे, इंटरव्यू क्वेश्चन जो कि आपके सिलेबस से पता नहीं क्यों हटा दिया, जेई टेस्टिंग हटा दिया, बहुत सारा कंसेप्ट था जो कि आपको फ्रॉड में सीखने को मिलेगा और वो आपको ऑडिटर हो तो आपको पता ही होना चाहिए। तो एग्जाम के बाद ये वीडियो आके देख लेना, फ्रॉड वाली मेरी चैप्टर नंबर 5 के नाम से प्लेलिस्ट में है। The management may consist of dishonest people and may be itself involve in fraud.
It may engage in concealing fraud. अगर कोई फ्रॉड किया है तो भैया बहुत ही दिमाग से किया होगा, डॉक्यूमेंट्स अरेंज किए होंगे। By designing sophisticated and carefully organized scheme which may be hard to detect by the auditor. भाई मैनेजमेंट अगर फ्रॉड कर रही है, कंपनी के मालिक ही अगर फ्रॉड कर रहे हैं, तो एक बात बताओ, कहीं कोई गलती छोड़ेंगे क्या? अगर मैं परचेज में फ्रॉड कर रहा हूं तो परचेज का इनवॉइस भी मिल जाएगा, गेट एंट्री भी मिल जाएगा, ई वे बिल भी मिल जाएगा, मैं सब अरेंज कर दूंगा। लेकिन अगर एक एम्प्लॉय ने फ्रॉड किया होगा तो क्या उसको पकड़ना आसान है? सर बिल्कुल आसान है, क्योंकि हो सकता है वो सीईओ के साइन ना कर पाए। वो एक आध जगह तो फ्रॉड कर देगा, लेकिन उसकी लिंकिंग जो पांच जगह होती है ना वो छोड़ देगा, क्योंकि एम्प्लॉय के पास इतने राइट नहीं होते। तो मैनेजमेंट फ्रॉड आसानी से कर सकती है और एक ऑडिटर हो सकता है पकड़ भी ना पाए। तो ये बहुत डिटेल में है ये चैप्टर, ध्यान से आप इसको करना। ऐसे 550 या 550 की वीडियो देख के इस पॉइंट को कवर कर लेना। ये पॉइंट ऑलरेडी हमने कवर कर लिया है कि हम भैया इन्वेस्टिगेशन नहीं कर रहे, हमें टाइमली हमारा Audit कंप्लीट करके देना है, तो ये भी एक लिमिटेशन है। दूसरा आपको पता है ना बेटा, हम एक ऑडिटर 5 साल के लिए Audit करता है, रेकरिंग Audit है ये। अगर मान लो मैं फर्स्ट ईयर गया, मैंने कोई इन्फॉर्मेशन ली, उसके बेस पे Audit किया। सेकंड ईयर गया, मेरे को सेम एग्रीमेंट चाहिए था, मैंने सेकंड ईयर भी लिया, Audit किया। मैं थर्ड ईयर गया, मैंने एग्रीमेंट नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्यों नहीं लिया? वो इसलिए नहीं लिया, मुझे लगा मेरे पास ऑलरेडी है, मैंने पिछले साल के एविडेंस के बेस पे इस साल Audit कर दिया। सही किया क्या? नहीं सर, आपने गलती की, आपको एटलीस्ट पूछना चाहिए था कोई अपडेट हुआ या नहीं हुआ। तो कभी-कभी ऑडिटर ये भी गलती कर सकता है कि पुराने एविडेंस के ऊपर आपने कोई ओपिनियन ले लिया, कोई वर्क कर लिया और वो एविडेंस हो सकता है अपडेट हो गया हो। तो रेलेवेंस ऑफ इंफॉर्मेशन भी जो है ओवर टाइम आपकी चेंज हो जाती है, डिक्रीज हो जाती है, उस चीज़ का भी आपने ध्यान देना है। और एक आपका फ्यूचर इवेंट भैया, जिस पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, SA 560 subsequent event, इसके लिए आपको डिटेल में देखना होगा। फ्यूचर इवेंट और कंडीशन में affect an entity adversely, adverse event may be seriously affect ability of an entity to continue its business. उसके बाद आता है ऑडिटर्स रिक्वायरमेंट या रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ ऑडिटर, ठीक है। इसके अंदर 3 पॉइंट देख लो। पहला पॉइंट आता है, अच्छा ये कंसेप्ट इंपॉर्टेंट है, पहले ये करवाऊंगा। ये ICAI के चैप्टर नंबर 11 में कवर है, ICAI चैप्टर 11। एथिक्स का क्या मतलब होता है? Ethics looks good in book, book में बहुत अच्छा लगता है, रियल लाइफ में आप लोग एथिकल नहीं हो। आप लोग एथिकल हो क्या? चलो मैं 2-4 बच्चों से पूछता हूं। अरुण बेटा, आर यू एथिकल? पुलकित, जल्दी कमेंट करके बताओ सभी student, are you guys ethical? फटाफट से बताओ। अरे वाह क्या बात है, जो लाइव व्यूवर है उतने ही लाइक, मजा आ गया। जल्दी बताओ क्या आप लोग एथिकल हो? सर हम एथिकल नहीं है, हम मान रहे हैं ये बात। तो इसका मतलब ये एथिक्स जो है ना, ये बुक्स में बहुत अच्छा लगता है देखने को, रियल लाइफ में आप लोग एथिकल नहीं होते हो। देखो सब बोल रहे हैं ना, नहीं sir we are not ethical, तो you are, you are going to become chartered accountant, तो आप खुद ही बोल रहे हो हम एथिकल नहीं है। लेकिन ऐसा बोला जाता है कि आपको एथिक्स को फॉलो करना चाहिए। भाई एथिक्स क्या है? ये आपके मोरल प्रिंसिपल है, जो आपके टीचर ने आपको सिखाया है, जो आपके पेरेंट्स ने आपको वैल्यू दी है वो वैल्यू आपको आगे फॉलो करनी है। और मेरे सारे स्टूडेंट तो देखो नालायक नो लिख रहे हैं। तो बेसिकली ये कह रहा है कि एथिक्स जो है वो सभी रूल के ऊपर है। आपको सबसे पहले अपने ईमान की सुननी चाहिए, अपने धर्म की सुननी चाहिए, आपको जो सिखाया गया है उसकी सुननी चाहिए, और ये नहीं है कि आपको कोई गलत काम करना चाहिए। लेकिन आपको कोई आईफोन दे तो आप अभी सारे एथिक्स छोड़ के कुछ भी कर जाओगे, ठीक है। लो जी देखो क्या कहता है, the term ethics means moral principle which govern a person behavior or his conducting of an activity. Ethics is something which comes from an individual intrinsically. हमें तो आज तक कहीं नहीं दिखा ये। Ethics is the science of moral in human conduct. तो ये तो हो गई इसकी बेसिक बात कि भैया ये आपकी इंट्रिंसिक वैल्यू है, लेकिन नीड फॉर प्रोफेशनल एथिक्स, क्या आपको प्रोफेशनल एथिक्स को फॉलो करना जरूरी है? अब बताओ। डेफिनेटली देखो ICAI को पता है कि ये लोग एथिकल तरीके से काम नहीं करेंगे, इसलिए रूल बना देने बहुत जरूरी है। इसलिए CA Final में आप एक चैप्टर भी पढ़ोगे बाकायदा जिसका नाम ही प्रोफेशनल एथिक्स है, वो आपको बताएगा आप क्या-क्या काम कर सकते हो, क्या-क्या काम नहीं करोगे। तो आपको प्रोफेशनल एथिक्स की जरूरत क्या पड़ी? सर अभी अभी आपने ऊपर पढ़ाया कि एक Chartered Accountant जब Audit रिपोर्ट को साइन कर देता है तो उससे जो यूजर होते हैं ना उनका कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ जाता है उस Audit रिपोर्ट के ऊपर। इसका मतलब ICAI को रूल्स बनाने पड़ेंगे ताकि आप अपना काम सही तरीके से करो, और अगर आप किसी भी चीज को नॉन कंप्लाई करते हो तो आपको पेनल्टी लगेगी और आपका हो सकता है मेंबरशिप भी कैंसिल कर दिया जाए और दो चार महीने के लिए हो सकता है फ्री का खाना भी खिलाया जाए। आप मुझे कमेंट करके बताना फ्री के खाने का मतलब क्या है। लो जी, और सच में मत खाने पहुंच जाना। लो जी, नीड फॉर प्रोफेशनल एथिक्स, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं मार्क करना भूल गया था, मैं मार्क कर रहा हूं। Society in general, government, client, taxing authority, employees, investor, the business and financial community in particular have reposed a tremendous trust in service rendered by a chartered accountant. बहुत ही बढ़िया ट्रस्ट किया उन्होंने, ठीक है जी। तो उस ट्रस्ट को मेंटेन करना होगा, उनके कॉन्फिडेंस को बढ़ाना होगा, तो ऐसे ही रूल बनाएगा। The purpose of assurance engagement is to enhance confidence, क्या बात है, enhance confidence of the intended user. Therefore, Therefore, user need to trust the person who is providing such service. Professional ethics seeks to protect, बेटा सारे कीवर्ड ऑलरेडी हाईलाइटेड है बुक में, protect the interest of the profession as a whole and act as a shield that enable us to command respect. अगर हम एथिकली काम करेंगे तभी रिस्पेक्ट भी मिलेगी। अब आप एक बात बताओ, अब आप एक बात बताओ, आप क्या करोगे? आपने ईशान मित्तल, आपने मुझे बताना है, आप <laughs> ईशान मित्तल आपने मुझे एक बात बतानी है, आप CA India का Audit करने गए, स्टार्टिंग में आप बहुत ही एथिकल तरीके से काम कर रहे थे, CA India परेशान हो गया आपको Audit करवाते करवाते। मेरा एक टीम मेंबर आके कहता है, ईशान यार I have something for you, एक प्यारा सा गिफ्ट है। सर क्लास चल रही है मेरी, मैं आधे घंटे में एक घंटे में फ्री जैसे ही होऊंगा आपको कॉल करता हूँ।
एक मेरा टीम मेंबर आके कहता है ईशान ये एक आईफोन है, ये आप रख लो, ये आपके लिए है। तो आप मुझे बताओ अगर आप ये काम कर लेते हो तो क्या आपको रिस्पेक्ट मिलेगी? नहीं सर, उस केस में मुझे रिस्पेक्ट नहीं मिलेगी। तो आपको एथिक्स को फॉलो करना जरूरी है। सर मुझे नहीं चाहिए रिस्पेक्ट, मुझे आईफोन दे दो, वो एक अलग बात है, वो आपको आपका एथिक्स है। वो देखिए क्या कहता है, any deviation from ethical responsibility brings the disciplinary mechanism. ठीक है जी, आपको पेनल्टीज लगेंगी। Into action which may result into fine, suspension of membership, removal of removal from membership और अदर डिसिप्लिनरी एक्शन। तो ये तो बता रहा है एथिक्स क्या है, प्रोफेशनल एथिक्स की रिक्वायरमेंट क्या है, और अगर आप इसे डेविएट करते हो तो डिसिप्लिनरी मैकेनिज्म, डिसिप्लिनरी आपके ऊपर प्रोसीडिंग्स लगेंगी लगेंगी। एक और क्वेश्चन आता है जो कि मुझे लगता है सेपरेट थ्री टू फोर मार्क का आ सकता है। अगर ये क्वेश्चन आए तो आप एथिक्स को वापस से एक्सप्लेन कर सकते हो। ये कहता है principle based approach versus rule based approach. Principle के अंदर बोल रहा है कि आप रूल को भी फॉलो कर लो, प्लस आपको जो सही लग रहा है वो काम आप करो। रूल में बोल रहा है सही क्या लग रहा है उसे छोड़ो, जो रूल है बस उसे फॉलो करो। तो आपको क्या लगता है आपको कौन सी अप्रोच को फॉलो करना चाहिए, प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच या रूल बेस्ड अप्रोच? प्रिंसिपल में you are following rules, you are following law, you are following regulations, you are also following your morals, ethics. और रूल में कह रहा है मेरे को कुछ नहीं फॉलो करना, बस रूल को पूरा कर लो, उसके अलावा कुछ भी करो। जैसे कि रूल कहता है कि आप इंडिपेंडेंट रहोगे। इंडिपेंडेंट रहने का मतलब क्या है, मेरे पास, मेरे फैमिली के पास किसी तरह के कोई शेयर्स नहीं होने चाहिए। मैं कहता हूं दोस्तों को दिलवाओ। रूल क्या है, रूल क्या कहता है, मेरे पास और मेरे रिलेटिव के पास शेयर नहीं होने चाहिए। प्रिंसिपल क्या कहता है, आप मोरल भी फॉलो करो, आप किसी को मत दिलवाओ, दोस्तों को भी मत दिलवाओ, लेकिन रूल में तो नहीं लिखा ना भाई, तो रूल को अवॉइड करो भैया, प्रिंसिपल को फॉलो करो। तो principle based approach versus rule based approach, ethical versus legal और legal. The essence of essence of principle based approach is that it required compliance with spirit of ethics. भाई सारा कंप्लाई करेंगे कंपनी एक्ट, एक्ट का, कोई हम नॉन कंप्लाई नहीं करेंगे, वो चाहिए, स्पिरिट चाहिए आपको। है क्या किसी के अंदर, बता देना मुझे कमेंट सेक्शन में। It requires accountant to exercise professional judgment based upon their professional knowledge, skills and expertise. However, rule-based approach to ethics strictly follow clearly established rules. It may lead to a narrow outlook and spirit of ethics may be overlooked while strictly adhering to rules. Rule-based approach is a somewhat rigid and it may not be possible to deal with every practical situation relying upon the rules. ये थी बेटा ethical require, ये है ethical requirement, ये बड़ी सिंपल है, आप लोगों को आई होप आप लोगों को आती होगी। इंटीग्रिटी का मतलब क्या है, आपको हमेशा स्ट्रेट फॉरवर्ड रहना है, ऑनेस्ट रहना है, ईमानदार रहना है। किसी दूसरे को, कोई दूसरा अगर कोई गलत काम कर रहा है, ये नहीं कि चल ठीक है मेरे को पांच रुपए दे दियो मैं तेरे साथ इन्वॉल्व हो जाता हूँ, नहीं भैया, कभी भी आपको किसी गलत काम के साथ इन्वॉल्व नहीं होना है, अपने आपको हमेशा दूर रखना है। क्लाइंट बोल रहा है कि मैं रिलेटेड पार्टी का डिस्क्लोजर नहीं डाल रहा या अधूरा डाल रहा हूँ, आप बोलते हैं चलो ठीक है I will participate with you, don't worry. तो नहीं भैया, ईमानदार रहना है, कैसे नहीं, आपको डालना पड़ेगा, ठीक है जी।
<clears throat> ध्रुव आ रहा हूं अभी आपकी query पे। ऑब्जेक्टिविटी, कभी भी अपनी जजमेंट को कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है। प्रोफेशनल कॉम्पिटेंट ट्रेनिंग्स के ऊपर बात करता है। कॉन्फिडेंशियलिटी, क्लाइंट का डेटा कभी भी किसी को आउटसाइड को नहीं दिखाना है। इसका एक एक्सेप्शन होता है क्या, जब लो एंड रेगुलेशन अलाउ करे या क्लाइंट आपको परमिट करे कि भैया आप हमारे बिहाफ पे टैक्स में जाके हमें प्रेजेंट करो, उस केस में हम क्लाइंट का डेटा दिखा सकते हैं। प्रोफेशनली बिहेव करना है, ठीक है जी। ये जनरल कंसेप्ट थे, इंडिपेंडेंस का कंसेप्ट अभी हम डिटेल में करेंगे। ये दो concept, professional scepticism, professional judgement, दोनों ही इंपॉर्टेंट है, अच्छे से करके जाइएगा। प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म क्या कहता है बताइए। प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म कहता है एक ऑडिटर को हमेशा क्वेश्चनिंग माइंड फॉलो करना है, हमेशा अलर्ट रहना है ऐसी कंडीशन पे जो इंडिकेट करे मिसस्टेटमेंट ड्यू टू एरर और फ्रॉड, और एक क्रिटिकल असेसमेंट करे हमेशा Audit एविडेंस का। ये क्या मतलब है भाई, मान लो आपने इन्वेंट्री का कोई डॉक्यूमेंट लिया, क्लाइंट ने आपको डॉक्यूमेंट दे दिया, तो आप ये नहीं बोलोगे ठीक है जी डॉक्यूमेंट आ गया रख दो इसको, नहीं भैया आप देखो कि वो डॉक्यूमेंट ठीक है क्या, जिस चीज के लिए आप चेक कर रहे थे वो पर्पज आपका पूरा हो रहा है क्या। तो तीन बातें कवर होती है यहाँ पे, क्या, एक तो क्वेश्चनिंग माइंड रहना है हमेशा, आपने हर तरह की कंडीशंस पे अलर्ट रहना है जिसकी वजह से मिसस्टेटमेंट हो जाए, और तीसरा क्या कहता है, Audit एविडेंस को आपने क्रिटिकली क्या करना है, एसेस करना है, क्वेश्चंस देख पूछने हैं। अगर आप प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को फॉलो करते हो तो बताओ इससे क्या होगा। अगर आप प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म को फॉलो करते हो तो बताओ इससे क्या होगा, कमेंट करके बताइए। सर इससे सबसे पहली बात, हम ओवरलुक नहीं करेंगे किसी भी अनयूजुअल सर्कमस्टांस को, हर चीज को हम बेटर तरीके से रिव्यू कर पाएंगे। दूसरा क्या कहता है, हम किसी भी कंक्लूजन को जनरलाइज नहीं करेंगे, डिटेल में पहले उसको रिव्यू करेंगे उसके बाद कंक्लूजन बनाएंगे, और किसी भी तरह की इनअप्रोप्रिएट अजम्पशन को यूज नहीं करेंगे NTE of audit procedure decide करते टाइम या उसका रिजल्ट को देखते टाइम। तो ये हो गए इसके बेनिफिट, ये क्या हो गए इसके एडवांटेज, ठीक है जी। उसके बाद आता है professional scepticism include being alert to contradict, contradictory audit evidence, question on reliability of document. अगर आपको डॉक्यूमेंट की रिलायबिलिटी पे अगर आपको सवाल है तो क्वेश्चन पूछो, ये नहीं मैंने मान लिया, अभी अभी आप ऊपर पढ़कर आए हो ना कि हम जेन्युइननेस नहीं देख सकते, भाई मुझे डाउट है तो पूछो ना यार। उसके बाद कंडीशन इंडिकेटिंग पॉसिबल फ्रॉड, अगर आपको ऐसा कुछ लग रहा है कि कोई पर्सनल एक्सपेंडिचर आपको दिख रहे हैं, definitely you should ask question. और आपको कोई ऐसे सर्कमस्टांस है जहाँ पे need for audit procedure in addition to those suggested by SA, जैसे कि 500 एक इन्वेंट्री है, आपको इन्वेंट्री का फिजिकल वेरिफिकेशन करने के बाद भी डाउट आ रहा है कि उसकी नहीं है, तो फर्दर Audit प्रोसीजर लगाओ आप, ठीक है जी। और भी इसने बताया कि प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म आपको कब कब चाहिए, इसको आप स्किप कर दो फिलहाल अभी के लिए। तो ये था प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म, इंपॉर्टेंट है आपके लिए। उसके बाद आता है प्रोफेशनल जजमेंट। जजमेंट मतलब मेरा ज्ञान, मेरी नॉलेज, मेरी ट्रेनिंग को मैं अप्लाई करूं Audit के अंदर। तो इसके अंदर मेन क्वेश्चन यही आता है कि प्रोफेशनल जजमेंट आप कब कब लगाओगे। तो इसका सिंपल आंसर मैं आपको बताऊं सर, प्लानिंग पे भी लगेगा, एग्जीक्यूशन पे भी लगेगा, रिपोर्टिंग पे भी लगेगा। Audit के अंदर कोई भी एक ऐसी स्टेज नहीं होती जहां पे हम जजमेंट ना यूज करें, चाहे वो रोमम का कैलकुलेशन हो, चाहे वो कंट्रोल के डिजाइनिंग की बात करूं मैं, चाहे वो मटेरियलिटी का कैलकुलेशन करूं, चाहे मैं रिलायबिलिटी ऑफ Audit एविडेंस देखूं, कुछ भी, चाहे मैं कंक्लूजन फ्रेम करूं, हर जगह पे हमें प्रोफेशनल जजमेंट को यूज करना होता है। ठीक है, मीनिंग देखिए, the application of relevant training, knowledge and experience within the context provided by auditing, accounting and ethical standard in making informed decision about the course of action that are appropriate in the circumstance of the audit engagement. मैंने एक बच्चे की query है, सर मेरे को याद नहीं होता, मैं उसका रिप्लाई जो है इस चैप्टर के आखिरी में करूंगा, अभी जो हमारा कंसेप्ट पूरा हो जाए। The auditor shall exercise professional judgment in planning and performing an audit of financial statement. Its exercise depend on the facts and circumstance known to the auditor. Professional judgment to be exercised throughout the audit. ऐसा नहीं है किसी एक स्टेज पे लगा दिया बाकी आप आराम से माइंड बंद करके बैठ जाओ, नहीं। Professional judgment is important when deciding about, ये कुछ एग्जांपल दिए हैं कब कब आपको प्रोफेशनल जजमेंट लगानी होती है। मटेरियलिटी और Audit रिस्क देखते टाइम, एनटी के टाइम, सफिशिएंट अप्रोप्रिएट के टाइम, जजमेंट को देखते हुए, कंक्लूजन को फ्रेम करते हुए, but you can write many more points. ठीक है जी। उसके बाद आता है, ये आप सेल्फ रीड कीजिएगा, हर कंपनी के लिए बेटा Audit मैंडेटरी है, ठीक है, सोल प्रोप्राइटर वगैरह के लिए, पार्टनरशिप के लिए मैंडेटरी नहीं है, but they can also conduct audit for the benefits. ठीक है, ये बेनिफिट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेल्फ रीड करना, कुछ भी नहीं है इसके अंदर, Audit के बेनिफिट इंपॉर्टेंट है, सेल्फ करना। ICAI कभी कभी ये वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछ लेता है एग्जाम के अंदर कि भैया Audit के बेनिफिट बताओ, और इसी को ना मैं आपको थोड़ा और आसान बता देता हूँ, इसी को कॉपी कर लेना, थोड़ा सा कंटेंट ऐड करके, अगर आपके पेपर में आ जाए कि पार्टनरशिप का Audit करवाने का क्या फायदा है, audit of different type of entity, sole proprietor को क्या फायदा है, ठीक है, तो वहां पे भी आप यहीं से पॉइंट निकाल के मेंशन कर सकते हो। उसके बाद आपका क्वेश्चन आता है, ये भी आपने सेल्फ रीड करना है बेटा, बड़ा सिंपल सा पॉइंट है, स्किप भी कर सकते हो आप इस तरह के क्वेश्चन को। एक ऑडिटर को हर एरिया की नॉलेज होनी चाहिए, चाहे वो फाइनेंशियल मैनेजमेंट हो, कॉस्ट अकाउंटिंग हो, टैक्सेशन हो, ह्यूमन बिहेवियर हो, क्यों वो सबके साथ डील करता है और उसको सारी चीज़ों की नॉलेज होनी चाहिए। तो ये भी आप एक सेल्फ रीडिंग के साथ समरी से भी कर सकते हो, डिटेल में भी कर सकते हो। कोई मेन कंसेप्ट है क्या? ऐसे 220 आता है, 210 आता है और इंडिपेंडेंस आता है। तो सबसे पहले हम इंडिपेंडेंस को डिस्कस करेंगे। तो जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूं ना, अगर कोई स्टूडेंट, जैसे मैं आपको बताऊं, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट बताया ना, बस आप इन्हीं को करके जा सकते हो। एथिकल रिक्वायरमेंट जरूर रीड करके जाना, बता रहा हूं प्रंजल, इंडिपेंडेंस देख लेते हैं। देखिए <clears throat> बिटवीन प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस जो है वो मेरी नॉलेज है, मेरी स्किल है, मेरा ट्रेनिंग है। बिहेवियर मेरे को हमेशा कानून को फॉलो करना है। बिहेवियर का मतलब यह है कि कहीं पे भी मैं कोई गलत बिहेव ना करूं, कहीं पे भी मैं अपने आप को ऐसा प्रेजेंट ना करूं कि मैं चीज़ों के साथ कनेक्टेड हूं। आपको हमेशा प्रोफेशनली बिहेव करना है। इवन जब आप प्रोफेशनल एथिक्स चैप्टर पढ़ेंगे CA Final में, तो उसमें तो ये भी कवर्ड है कि अगर आप पर्सनल लेवल पे कोई लड़ाई दंगा करते हो या आपके साथ कोई गलत होता है, उस केस में भी आपको पेनल्टी लगेगी। क्यों? क्योंकि आप प्रोफेशन का नाम खराब कर रहे हो। और जजमेंट तो भैया आप जजमेंट जो लगाते हो हर एरिया में वो है, तो जजमेंट और जो आप कॉम्पिटेंस बोल रहे थे वो इंटरलिंक्ड है। अब बात करते हैं independence of auditor. Independence of auditor क्या है जी कि भैया मुझे हमेशा इंडिपेंडेंट रहना है, मुझे किसी भी तरह से क्लाइंट के साथ एसोसिएट नहीं करना है। इंडिपेंडेंस का जो एक्सप्लेनेशन है कि आपको लीगली जो इंडिपेंडेंस रहना है वो कहाँ पे दिया हुआ है, आपके कंपनीज एक्ट में बताया हुआ है कि एक ऑडिटर क्या-क्या कर सकता है और क्या-क्या नहीं कर सकता है। लेकिन हमारे Audit में बताया गया है कि इंडिपेंडेंस का मतलब सिर्फ उससे नहीं है जो लिखा हुआ है, आपको हमेशा इंडिपेंडेंट रहना है माइंड से और अपीयरेंस से। माइंड से मतलब ये है जो अभी एथिक्स पढ़कर आए हो ना, कि आपने ये नहीं कहना कि चलो भैया मैंने रूल तो फॉलो कर लिए बट मैं माइंड से इंडिपेंडेंट नहीं हूँ, मैं कुछ ना कुछ गेम तो खेलूंगा। अपीयरेंस में यह है कि आपको हमेशा हर जगह पे इस तरह से एक्ट करना है कि you look independent और कोई भी पर्सन ये ना बोले कि आपकी जो एथिकल रिक्वायरमेंट है वो कॉम्प्रोमाइज्ड है। तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ दो लाइनें रीड करवानी है मुझे। पहले तो देखिए गाइडेंस नोट ऑफ ICAI क्या बोलता है। Independence of auditor, independence imply that the judgement of a person, auditor की जो जजमेंट है, ये जनरल लैंग्वेज है इसलिए पर्सन वर्ड यूज किया है, is not subordinate to the wishes और direction of the another person. आपको किसी दूसरे के हिसाब से काम नहीं करना who might have engage him, ठीक है जी। उसके बाद हमारा इंडिपेंडेंस क्या बोलता है गाइडेंस, इंडिपेंडेंस जो है आपको माइंड से रहना है और अपीयरेंस में रहना है। ये दो लाइनें मैंने आपको हमेशा बोला है, याद करनी है, लर्न करनी है। आपको स्टेट ऑफ माइंड आपका इस तरह का होना चाहिए that permit the provision of an opinion without being affected by any person और एनी इन्फ्लुएंस। आपको अपना काम अपनी जजमेंट के हिसाब से करना है, किसी से भी इन्फ्लुएंस नहीं होना, so that you act with the, अब मैं शॉर्ट फॉर्म में बोल रहा हूँ, with all the ethical requirement of the audit. यहाँ पे अलग अलग लिखा है, आप बोल सकते हो एथिकल रिक्वायरमेंट, ठीक है। आपने अपीयरेंस भी हमेशा इंडिपेंडेंट करना है। इसका मतलब क्या है, the avoidance of facts and circumstance that are so significant that the third party would reasonably conclude that an auditor integrity या एथिकल रिक्वायरमेंट इज कॉम्प्रोमाइज। तो ऐसा भी आपको कोई काम नहीं करना है। तो अब आप मुझे बताओ, सबसे पहले पांच तरह के थ्रेट है, ये सिर्फ और सिर्फ आप रीड करके चले जाइएगा, ठीक है। आप मुझे ये बताओ पांच तरह के थ्रेट है, वो पांच तरह के थ्रेट में सबसे पहला थ्रेट आता है सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट, कि आपने किसी भी तरह से क्लाइंट के साथ फाइनेंशियली अपने आप का कोई रिलेशन नहीं बनाना है, आप हमेशा क्लाइंट के साथ सिर्फ बिजनेस रिलेशन बनाएंगे। तो सेल्फ इंटरेस्ट थ्रेट में कुछ एग्जांपल दिए, क्या क्या एग्जांपल, एक तो आपका कोई डायरेक्ट और इनडायरेक्ट फाइनेंशियल इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए। दूसरा, आप लोन नहीं दोगे या आपके बिहाफ पे क्लाइंट लोन नहीं देगा किसी को भी, थर्ड पार्टी को भी। आपका अनड्यू इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए क्लाइंट की फीस पे। बेटा एक दो मिनट का ब्रेक ले रहे हैं हम, पानी वानी पीना है मुझे, एक दो मिनट का ब्रेक ले रहे हैं, then will start again.